मुझे लगता है जितने भी गार्डनर्स होते हैं ना, बहुत ही जुनूनी होते हैं, क्योंकि मेरे अंदर जो एक पौधे को क्लीन करने का, गार्डन को डेकोरेट करने का, गमले आगे पीछे करने का जो एक जुनून है ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपनी तरह से सारे गार्डनर्स को देखती हूँ। शाम के चार बज रहे थे। अब देखिए ना, मैं ऐसे आई थी गार्डन पे, तो मैंने कहा कि चलो देखती हूँ, कुछ ऐसे जेड प्लांट को निकालती हूँ जिसकी टॉपियरी मैंने बनाई थी, उसमें कितनी सक्सेस मिली है। अब ये गमला निकाला तो मुझे लगा कि भाई यहाँ पर बहुत सारे टर्टल वाइन के प्लांट्स हैं जिनकी डालियाँ सूखी सूखी सी दिख रही हैं, कुछ पर्पल हार्ट के प्लांट थे, तो मैंने कहा उसमें से निकालती हूँ। अब जब निकालना शुरू किया तो इतने सारे सूखे हुए प्लांट निकल गए। पहले थोड़ा निकाला, फिर बाद में निकाला, और निकालते निकालते मैंने सारे यहाँ से टर्टल वाइन जितने चार गमलों में लगे हुए थे मैंने उसको निकाल दिया। अब गमला हो गया खाली। तो अब मैंने सोचा कि अभी जो गमला खाली हो गया है उसके अंदर क्या लगाना है, तो कुछ दिमाग में चल रहा था, तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, उसे ठीक से क्लीन करके चारों गमलों को मैंने यहाँ पे रख दिया है। अब जब ये जो टर्टल वाइन का और पर्पल हार्ट के जो पत्ते निकले हैं यहाँ से, तो पहले इन्हें तो इकट्ठा किया जाए। इकट्ठा करके हमने कहा कि यहाँ पे झाड़ू लगा करके नीट एंड क्लीन कर देती हूँ। तो भैया थोड़ा सा और एक एक करके जितना भी निकालना था, ऐसे आप सबके साथ भी होता है क्या कि आते हैं हम अपने गार्डन में कोई और काम करने के लिए और ये सोच के कि चलो थोड़ा सा देख के आते हैं, लेकिन जब यहाँ आते हैं तो बस एक प्लांट को टच क्या किया कि वो एक ऐसे आपको ना टच थेरेपी देने लग जाते हैं प्लांट कि आप उसी में लग जाते हैं और कब आपका दो तीन घंटे गार्डन में काम करते करते निकल जाता है और नीचे से कोई बेल दे रहा है, कोई काम और पड़ा हुआ है। आप इस ऐसा काम कभी भी ये नहीं करिएगा कि आप चाय का पानी रख के आ जाइए कि बस जाते हैं और ऊपर से घूम के वापस आ जाते हैं। हमेशा ऐसा अगर आप करेंगे तो पता याद रखिएगा कि आपका चाय का पानी जो बिल्कुल जल जाएगा। तो मेरे साथ एक आध बार ऐसा हो चुका है। खैर चलिए, यहाँ से सब सारे जब मैंने गंदगी निकाल दी, सूखे टर्टल वाइन वगैरह पर्पल हार्ट निकाल दिया, तो क्लीन कर दिया। अब क्या था, अब जब क्लीन किया तो अब ये सारे प्लांट जो हैं उन्हें फेंकना तो है नहीं, क्योंकि मैं अक्सर ही ऐसा करती हूँ कि या तो उन्हें उसमें डाल देती हूँ जहाँ पे मेरा कंपोस्टिंग होता है, या फिर हर गमले में जो शैलो पॉट होते हैं या रूट्स जिसके बहुत छोटे होते हैं, ऐसे प्लांट्स को लगाने के लिए मैं यही तरकीब अपनाती हूँ। और एक पलटी वाला भी मेरा स्टाइल है जो कि मैं नौ बजिया या कि जो प्लांट होते हैं ना ऑफिस टाइम वाले, उसको पलटी स्टाइल से लगाती हूँ। खैर वो मैं कभी <laughs> और आपको बताऊँगी। तो फ़िलहाल तो मैंने जितने गाल गमले मेरे को सामने दिखे ये वाले हैंगिंग वाले, तो जो बालकनी में या वर्टिकली Garden में लगाते हैं। तो मैंने कहा कि उसमें से एक दो मैं भर लेती हूँ और इस तरह से जो पर्पल हार्ट वाले प्लांट निकाले थे मैंने, अब फिर उसमें भी मेरा जो है जी जो है मचलने लग गया। मैंने कहा यार ऐसे कैसे मैं सारे प्लांट्स को फेंक सकती हूँ। तो इसमें से कुछ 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 जो टिप वाले थे पोर्शन, उन्हें मैंने निकालना शुरू किया। अब इसे फेंका तो जा नहीं सकता था और इससे अगर हमने इकट्ठा कर लिया कुछ तो हम एक बढ़िया सा गमला तैयार कर सकते थे। और ये समय भी है भाई, अगर इस तरह के आपके पास turtle vine, purple heart, triangle heart, इस तरह के जो प्लांट्स हैं जो थोड़े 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 डॉर्मेंसी में या चेंज ऑफ पीरियड के वजह से, चेंज ऑफ सीज़न की वजह से थोड़े ड्राई हो रहे हैं, उनको आप कटिंग करके, जैसे बेबी सनरोज़ है तो उसकी भी कुछ पत्तियाँ जो है आजकल ड्राई हो रही हैं, तो उन्हें इकट्ठा कर लीजिए छोटे-छोटे टुकड़े। और आप ये वक्त है कि आप लगा करके नए planter तैयार करके आप रख दीजिए। जैसे ही सीज़न आएगा, ये दिसंबर गुजरते गुजरते जनवरी में एंटर करते करते आपके ये जितने भी प्लांट्स अभी आप लगाएंगे ना, सारे हरे भरे खूबसूरत से हो जाएंगे। और बहारों के दिन में तो इन सारे प्लांट्स में बहार आने वाले हैं। अब देखिए, इससे बातें करते करते मैंने उस गमले को भी भर लिया था, इतनी सारी कटिंग मैंने उस वेस्ट मटेरियल में से निकाल लिया और ये चला जाता हमारे कंपोस्टिंग में। अब ये इसमें गमले में नीचे जो टर्टल वाइन वगैरह डाल दिया था, ऊपर से मैंने एक लेयर मिट्टी डाली और एक एक करके मैंने कहा कि इसमें ये पर्पल हार्ट को इंसर्ट करते चली जाती हूँ, मेरा एक खूबसूरत सा गमला तैयार हो जाएगा। तो देखिए कि कहाँ से कहाँ से काम शुरू हुआ था और कैसे कैसे आ करके, मतलब हम जो है ना कुछ भी फेंक नहीं सकते हैं। मतलब इतने लालची हम सब प्लांट्स के होते हैं ना कि फेंकना तो दूर की बात है, उसे हम अपने कंपोस्टिंग में भी नहीं डालते हैं। अब देखिए इतना सुंदर सा एक मेरा ये वर्टिकल Garden के लिए हैंगिंग planter जो है तैयार हो गया। अब इसमें अब जब लगा लिया तो हल्का सा पानी डालना था। भाई एक छोटी-छोटी चीज़ें जो अपने अनुभव से बताती हूँ उसे फॉलो कर लिया कीजिए। अब इसमें अगर आप मग्गे से पानी डालेंगे तो इसकी जो पर्पल हार्ट की पत्तियाँ होती है ना, बहुत डेलिकेट नाजुक होती हैं, तो इस तरीके से स्प्रे बॉटल से इसमें पानी डालिए और इसे ला करके आप वर्टिकली यहाँ पे टांग दीजिए, जो देखने में खूबसूरत लगेंगे। तो एक लाइन जो है ग्रीन कोई प्लांट लगाइए, एक लाइन पर्पल प्लांट लगाइए, एक लाइन फिर ग्रीन लगाइए। इस तरह से आपका जो वर्टिकल Garden है ना, वो आने वाले सीज़न के लिए बहुत ही खूबसूरती से तैयार हो जाएगा। तो जब ये दिमाग में बात आई तो मैंने कहा कि भाई अब ज़रा सा यहाँ पे जो ड्राई पत्तियों वाले प्लांट्स हैं, जो ड्राई हो रहे हैं, मतलब कि ये आप जो प्लांट देख रहे हैं ना, ये प्लांट अगर ड्राई हो रहे हैं, इसकी लीफ ड्राई हो रहे हैं, तो उसको एक एक करके निकाल दीजिए प्यार से, ताकि जो हरी भरी पत्तियां इसकी है वो और हरी भरी हों और प्लांट जो है मल्टीप्लाई करे और बेबी प्रोड्यूस करे। तो बस इस तरह से करते करते कब मेरा दो ढाई घंटे इस गार्डन में गुजर जाता है पता ही नहीं चलता है। और जब जा रही होती हूँ फिर भी संतुष्टि नहीं होती है, लगता है कि अभी भी फिर बहुत सारा काम हो गया। और अगर बहुत सारा काम नहीं मुझे दिखाई देता रहेगा तो अब नेक्स्ट डे जब मैं मॉर्निंग में अपने terracegarden में आऊँगी तो उस दिन क्या करूँगी। तो इस तरीके से मैंने ये वाला जो वर्टिकली मेरा गार्डन था, स्पाइडर प्लांट है या टर्टल वाइन है, आ, कुछ मनी प्लांट भी लगाए हुए हैं, कुछ ये वाला जो किचन में था ये मैंने यहाँ पे ला के शिमला मिर्च टांग दिया था। तो इसको एक अच्छा सा पोजीशनिंग किया, इसको लगा करके और यहाँ पे रख दिया। थोड़ा सा संतुष्टि का भाव आ रहा था कि आज का काम मुकम्मल हुआ मेरा।